हाई फ्रेंड्स इंदी रिकॉर्डिट चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों आज हम देव नागरी लिपी के गाव व्यंजन जो गाव वर्ण से शुरू होने वाले कठीन शब्द हैं उनके अर्थ जानेंगे तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं अपना आज का अध् करना गंजिया घास बांधने की जालीदार थैली गंजीफा ताश का खेल गंधसार चंदन गाव युक्ति गमई छोटा गाव और गंस का अर्थ है द्रेश यताना गई करना यानि श्यमा करना गई बहोर खोई वस्तु को फिर प्राप्त करना गटना का अर्थ है बंधना औ गटपड कहते हैं दोस्तों घनिष्टता या मिलावट को गठोत दोस्ती गड़ खाई छिपाव या घेरा गनी का कहलाती है वैश्या और गन्या हम कहते हैं गिनने योगे या आधर योगे को गथ का अर्थ है बीता हुआ और गथ का अर्थ है पूंजी या माल गदर विश् गद्य लेक, गंगनाना, कांपना, गनीम, डाकू या शत्रू, गफ, घना, गमक, बताने वाला, गमन, यात्रा या निकलना, गमकोर्ष, सहनशील, गमी, मातम, गमत, मौच, गरक, डूबा हुआ अगला अशाब्द है हमारा गर्चे जिसका आर्थ होता है यद्यपी, गर्क, डूबा हुआ, गर्वीला, घमंडी या अभिमानी, गवन कहते हैं प्रस्थान को और गवेशक का आर्थ है अनवेशक या खोच करने वाला, गर्ष्त, फिर्ना या ब्रहमन, गहबर, दुर्ग या व्याकुल, गहरू, विलंब, गहल, अंगूर का गुच्छा, गहबर, हिंडोला या पालना, गाच कहते हैं छोटा पेड को और गाडर कहते हैं भेड को, गारना, निचोडना या निकालना, गहा की विक्रिया मांग, गहन, स्नान, अगला शाब्द है गिरफ्त जिसका आ चमकील, धातू होती है, उसको भी गिलट कहते हैं, गिलट कहते हैं गिलना, गिलना, सास ना बोलना, गीव, गर्दन, गुञजान, घना, गुजारिश, निवेदन या प्रातना, गुथम, गुथा, उल्जाव या भिड़न, गुफ्तार, वातलाप, गुम्टी, या नौकर, गुरूप कहते हैं सूरे का अस्त होना, और अगला शब्द है हमारा गुरेज, जिसका आर्थ होता है, बच्चाओ, गुर्वी, शेष्ट, इस्त्री, गुल्चा कहते हैं फूलो का हार बनाने वाले को, गुल्चा है चिरिया को मारने का पत्त, गुल्षन, गुर, गुण, गुप्त, गेंद्वा, तक्या को कहते हैं और गेंद्टी का अर्थ है पुदाल, गोकी, यद्यपी, गोट, उल्लास, यात्रा या गोशाला को भी कहते हैं और गोड़ी का अर्थ होता है दोस्तों लाब, अगला शब्द है हमारा गोधुली, यानि कि सांज का समय गोनी ताट का थैला गोपन छिपाओ गोर कब्र गोल बंद तोरण या गुंबद गोष कहते हैं कान को गोष्य कोन या एकांत इस्थान है और गोई का अर्थ है गुप्त बाद गांक कहते हैं जरोखा गौन सहायग गौर करना ध्यान करना गौर तलब विचार्निय गौ और ग्रसित होता है सताया हुआ तो दोस्तों ये हमने जाने गावन से शुरू होने वाले हिंदी भाषा के कुछ शब्दों के अर्थ इसी प्रकार और भी आगे हम खा और इस तरह से समय समय पर हिंदी भाषा के हर वन के से शुरू होने वाले शब्दों के अर्थ पर हम चचा कते रहेंगे साथ ही साथ हिंदी भाषा के और भी प्रमुक्रिश्यों को जानने के लिए आपको मेरी इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना होगा धन्यवाद दोस्तों आपका दिन शुब हो